हेलो एवरीवन, इस वीडियो में करने वाले हैं हम integration का नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि गिवन है x into sec inverse x d x, इसका integration करना। देखो यहाँ पे दो फंक्शन है मल्टीप्लाई में आ रहे हैं। अगर दो फंक्शन मल्टीप्लाई में आते हैं तो हमारे पास एक ही तरीका है उसे करने का, वो है integration by parts. तो हम यहाँ पे भी वही यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं integration by parts का फॉर्मूला बता देता हूँ अगर किसी को नहीं पता। Integration by parts इसे यूज़ करते हैं जब दो फंक्शन मल्टीप्लाई में आते हैं। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा u d v u v minus v d u, ये है इसका फॉर्मूला। अब अब क्या करेंगे, उन टर्म्स को एज्यूम करेंगे। एक होता है यू, एक डी वी। तो यू की जगह देखो हम लेंगे, यू की जगह हमेशा उसको ले, यू की जगह तो कोई किसी भी टर्म को ले सकते हैं, लेकिन डी वी की जगह उसे लेंगे जिसका integration हमें मालूम हो। एक्स का integration मालूम है, मालूम है। सेक इनवर्स का integration मालूम है, नहीं मालूम है। तो इसका मतलब हम इस डी वी क्या लेंगे, सेक इनवर्स एक्स को लेंगे। सॉरी, जिसका integration मालूम नहीं है उसे, उसे क्या करते हैं, डी उसे लेते हैं यू, ठीक है। उसका तो integration हमें माल, उसका डेरिवेटिव हमें मालूम ही होगा। तो हमें सेक इनवर्स एक्स का integration नहीं मालूम है तो उसे हम इसलिए यू लेंगे। जिसका जिसका integration हमें मालूम नहीं होता उसको हम यू लेते हैं, ये बात ध्यान रखो बस। डी भी लेंगे एक्स को, एक्स डी एक्स। हमें चाहिए डी यू चाहिए और वी चाहिए, तो यहाँ से इसका डेरिवेटिव, क्योंकि हमें इसका डेरिवेटिव पता होता है इसीलिए हमने यू के इक्वल लिया है। अगर हमें इसका integration मालूम होता तो हम इसे डी वी ले लेते। तो इसका इसका डेरिवेटिव होता वन ओवर, ध्यान से, x x square minus one लिख लेंगे साथ में डी एक्स। डी वी से निकालना हमें वी के निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों तरफ integration. तो डी वी का हो जाएगा वी और एक्स का हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाय टू। अब ये वैल्यू उठा के हमें राइट साइड वाले पार्ट में रख देनी है, ठीक है, क्योंकि लेफ्ट वाला पार्ट तो क्वेश्चन में ही गिवन है। तो हमें सबसे पहले चाहिए यू, यू की जगह sec inverse x, sec inverse x multiply v की जगह आया x square by two integration, v की जगह आया x square by two और डी यू की जगह आया है one over x x square minus one d x. बस इसको सिंप्लीफाई करो। ये एक्स स्क्वायर बाई टू जो मैंने बताया था, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो, लॉग फंक्शन हो, कोई भी फंक्शन आ रहा है उसके बाद कोई टर्म लिखा हो तो हमेशा उसके फ्रंट में लिखा करो, इससे कंफ्यूजन नहीं रहेगा। नहीं तो कभी कभी एक्स को एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हो जाती है गलती से। यहाँ एक एक्स इसको कैंसिल कर देगा और ये ये टू है इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ integration से, ठीक है। ये जो इसकी एक पावर को कम कर देगा, तो ऊपर बचेगा x और नीचे बचेगा x square minus one d x. अब देखो इसका integration करना तो काफ़ी आसान है। जब डिनोम एक्स स्क्वायर माइनस वन को मैं कुछ एज्यूम करता हूँ तो इसका डेरिवेटिव टू एक्स आएगा, यानी एक्स आ रहा है, तो मैं इसको अब नया सब्स्टिट्यूशन लूँगा। चलो नया सब्स्टिट्यूशन लेते हैं कुछ, यू भी वेरिएबल यूज हो गए तो वाई ले लेते हैं, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन को वाई ले लेते हैं। इसका डेरिवेटिव निकालो, ये आएगा two x d x, y का डी वाई हो जाएगा। हम सोल्व करते हैं डी एक्स के लिए, तो डी एक्स यहाँ से निकाल लो, कितना आ जाएगा d y over two x. ये जो वैल्यू निकालनी है हमने, इनको पुट कर देना integration में जाके वापस, तो हमारा जो integration हो जाएगा ये अब आ जाएगा, ये तो बाहर ऐसे ही चलता रहेगा, x square by two sec inverse x minus one by two integration, x जगह कुछ नहीं लिया, एक्स स्क्वायर माइनस वन की जगह लिया हमने वाई, और डी एक्स की जगह d y over two x. तो यहाँ से देख रहे हो टू एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएंगे, ये टू बचा, टू डिनोमिनेटर में जाके इस टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन बाय फोर। इसको थोड़ा ऊपर कर देते तो हमें मिल जाएगा ये x square by two sec inverse x, बाहर लिखते लिख लेता हूँ मैं, मैं वन बाय फोर, और ये यहाँ पे ये वन बचा है, ठीक है। इसको मैं एक्सपोनेंट की फॉर्म में लिख ले रहा हूँ, y की पावर वन बाय टू लिख लेंगे स्क्वायर रूट को, ठीक है। स्क्वायर रूट का मतलब एक्सपोनेंट वन बाय टू। अब देखो अभी मैं इसमें पावर रूल नहीं लगा सकता क्योंकि ये टर्म डिनोमिनेटर में है, तो न्यूमरेटर में ले आना पड़ेगा। अगर न्यूमरेटर में कभी भी डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में शिफ्ट करते हैं किसी टर्म को, तो बस उसकी एक्सपोनेंट को अपोजिट कर देना है, अपोजिट साइन बना देना। अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव बना देना, पॉजिटिव है तो नेगेटिव बना देना। तो यहाँ पे ये वन बाई टू है, ऊपर जाके माइनस वन बाई टू हो जाएगा।
X square by two sec inverse x minus one by four, ये हो जाए इंटी वाई की power minus one by two. अब इसमें बस पावर रूल लगा दो और integration इसका कर डालो, तो यहाँ पर आ जाएगा ये x square by two sec inverse x minus one by four, इसको ब्रैकेट में लिख लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। तो y की पावर एक्सपोनेंट में क्या करते हैं, पावर रूल में क्या करते हैं, एक्सपोनेंट में एक ऐड कर देते हैं और जो है ऊपर लिखा हुआ एक्सपोनेंट में उसी से डिनोमिनेटर में डिवाइड कर देते हैं, plus integration कांस्टेंट। इसको सिंप्लीफाई कर लो, minus one by two plus one तो वन बाई टू ही होता है, x square by two sec inverse x minus one by four, ये बचेगा ऊपर y की पावर वन बाई टू, नीचे ये one by two plus c. अब यहाँ पे देखो, जब फ्रैक्शन डिवाइड में होते हैं तो उसे सोल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी डिनोमिनेटर में लिखा है उसके रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर देते हैं। रेसिप्रोकल मतलब उसको पलट देना है, वन बाय टू को बस पलट देना है, जो भी डिनोमिनेटर में लिखा है, न्यूमरेटर का कुछ नहीं छेड़ना है। तो ये हो जाएगा वन बाई टू, ये इसको पलट दो बस, टू बाय वन, न्यूमरेटर में जो भी चीज़ है ऐसे ही रहेगी, प्लस सी। ये टू से फोर वन बाई टू बार कैंसिल हो जाएगा और y की जगह हम वापस पुट कर देंगे। Y की जगह हमने क्या माना था, देखो यहाँ पे y की जगह माना था एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो हमारा ये फाइनल आंसर आ जाएगा सेक इनवर्स एक्स, और ये टू से फोर वन बाई टू, ये आ जाएगा y की power x square minus one, इसकी पावर वन बाई टू, इसे स्क्वायर रूट में भी लिख सकते हैं, ये ऐसे ही रहने दो, यही इसका आंसर है। ठीक, आ, आ, आशा करता हूँ ये सबको समझ आया होगा। अगर समझ आया तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर कर देना, चैनल्स को सब्सक्राइब कर देना। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मुझसे। ठीक, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।